घर बैठे निशुल्क संगीत सीखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें।
रियाज ऐप एक बेहतरीन मोबाइल एप्लीकेशन जिससे घर बैठे आप हिंदुस्तानी, कर्नाटक और बॉलीवुड संगीत सीख सकते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। तो इसमें हर प्रकार का संगीत आपको देखने को मिलेगा, सीखने को मिलेगा। तो डाउनलोड कीजिए ये एप्लीकेशन और घर बैठे सीखिए संगीत रियाज ऐप से।
रे ग म ध नि सा नि नि ध प रे ग रे नि ध नि रे ग म ध नि सा रे आ।
नमस्कार, मैं हूं Master Nishad और आप सभी देख रहे हैं Sangeet Pravah World का यूट्यूब चैनल। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि ये जो चैनल है हमारा, ये शास्त्रीय संगीत को प्रमोट करता है, उसको सिखाता है, मदद करता है आपकी कि शास्त्रीय संगीत की कुछ ऐसी ऐसी बातें जो आपको हम बता सकें, जो शायद आप घर बैठकर सीख सकें और कहीं क्लास न जा पाएँ या फिर कोई गुरु आपके नहीं हों तो आपकी मदद हो सके। तो काफ़ी सारी ऐसी बातें हम लाते रहते हैं, काफ़ी ऐसे टॉपिक्स हैं। आज जो टॉपिक है वो संगीत का समय से क्या रिलेशन है, उसकी बात मैं आपको बताऊंगा और क्या संगीत में समय की महत्वपूर्णता है उस पर हम थोड़ा प्रकाश डालेंगे और हम जानेंगे कि जो भारतीय शास्त्रीय संगीत में, और या तो इसको और प्रिसाइजली बोलूं, एक्यूरेटली बोलूं तो हिंदुस्तानी जो हमारा संगीत है, यानी कि नॉर्थ इंडियन Music में, जिसकी नोटेशन पद्धति जो है हमारे विष्णु नारायण भातखंडे जी की द्वारा रचित है, तो उन्होंने ही एक रचना इसमें करी जिसको हम कहते हैं थाट। जैसा कि हम सभी जानते हैं शास्त्रीय संगीत में राग गाए जाते हैं, राग में ख्याल गाए जाते हैं, आलाप ताने गाई जाती हैं, पर जो रियाज हम करते हैं, हम अलंकारों का रियाज जब करते हैं तो थाटों में करते हैं। वैसे थाट को गाया बजाया नहीं जाता है जहाँ तक कि शास्त्रों की बात करें, मगर जो हमारे अलंकार हैं वो हम थाटों में ही करते हैं। तो आज हम देखेंगे उन थाटों का समय से क्या रिलेशन है और कब कौन सा थाट किस समय गाया बजाया जाता है। तो पहले मैं आपको संगीत का समय से थोड़ा सा रिलेशन समझा दूं कि क्योंकि संगीत जो है हमारा नेचर है, प्रकृति से लिया गया विषय है और प्रकृति और इसका आपस में बहुत संबंध है, है ना। तो मौसम के अनुसार इसमें कई राग भी हैं, मौसम अनुसार धुनें बनती हैं, है ना। मौसम अनुसार वो इमोशंस, वो फीलिंग जगती है तो वो स्वर संगतियाँ उसमें खिलती हैं, है ना। अगर हम बारिश की बात करें तो मल्हार है, सवेरे की बात करें तो भैरव है, है ना। ऐसे आप देखें बसंत ऋतु की बात करें तो हमारे पास बसंत राग है। सारंग आप देखिए मौसम होता है, बादल होते हैं तो सारंग हमारे पास राग है, सारंग अंग है, है ना। तो काफ़ी ऐसी चीज़ें हैं जो कि जो नेचर में हैं, जो प्रकृति में हैं, वही हमारे संगीत में भी हैं। इसीलिए समय का और संगीत का आपस में बहुत बेहतरीन रिलेशन है। तो जिस राग को उसके अगर समय पर गाया जाए तो उसकी तासीर जो है, यानी उसका जो नेचर है वो खिल के आता है और उसका असली अर्थ जो है वो माहौल आपको मिलेगा, वो एनवायरनमेंट मिलेगा, तो आप समझ जाएंगे कि कैसे ये जो राग है इसका स्वरूप जो है, कैसे ही वो स्वर भैरव के लगते हैं तो लगता है कि हाँ सवेरा हो गया। तो सोचिए अगर उसे सवेरे पे गाया जाए तो कैसा माहौल होगा, कैसा फील होगा, है ना। और कैसे जब काफ़ी या फिर कान्हड़ा गाया जाता है तो मध्य रात्रि में गाया जाता है, तो आप देखेंगे कि कैसा वो माहौल बनता है। कैसा पता चलेगा जब बारिश की ऋतु हो रही होगी और आप अगर मल्हार गा रहे होंगे, मियाँ मल्हार गा रहे होंगे, मेघ गा रहे होंगे, कैसा महसूस होगा आपको, कैसा वातावरण बनेगा, है ना। तो समय का और राग का और संगीत का आपस में बहुत बेहतरीन रिलेशन है, ठीक है। तो आइए अब हम देर न करते हुए, आप सभी जानते हैं हमारे जो 10 थाट हैं वो कौन कौन से हैं। बिलावल यानी सभी स्वर शुद्ध, भैरवी यानी कि रे ग ध नी कोमल। ये जो सीक्वेंस मैं बता रहा हूँ ये Sangeet Pravah World की जो किताब है स्वरांगिनी, उसका सीक्वेंस है, उसमें दिया गया सीक्वेंस है। बाकी अगर आप इसको शास्त्रों में देखोगे तो थाट का जो सीक्वेंस है वो थोड़ा अलग है, पर ये जो मैं सीक्वेंस बता रहा हूँ ये मेरे पिता गुरु Pandit Avadhkishor Pandey जी द्वारा बनाया गया है, ये सीक्वेंस में अरेंज किया गया है, है ना। तो हम उसको फॉलो करते हैं। तो क्या है वो सीक्वेंस? आपने बिलावल देखा, भैरवी देखा, फिर आता है कल्याण जो कि तीव्र मध्यम का थाट है, फिर आता है भैरव जो कि रे कोमल और ध कोमल का थाट है, फिर आता है काफी जो कि ग नी कोमल का थाट है, फिर आता है खमाज जो कि महज नी कोमल का थाट है, फिर आता है आसावरी ग ध नी कोमल का थाट, फिर मारवा जिसमें ऋषभ कोमल है और मध्यम तीव्र है, फिर पूर्वी ऋषभ कोमल, मध्यम तीव्र और धैवत कोमल, फिर आखिर में आता है तोड़ी जो कि रे ग ध कोमल और मध्यम तीव्र। तो ये आपके 10 थाट हो जाते हैं। अब इन्हें अगर समय में बांट दें तो सबसे पहले आप ये जानें कि समय के ऊपर वैसे मैंने एक वीडियो दे रखा है, संगीत समय चक्र क्या होता है वो मैंने बता रखा है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, एंड स्क्रीन्स में भी है, उस वीडियो को भी ज़रूर देखिएगा तो आपको पता चल जाएगा। और जल्द आने वाले वीडियोस में मैं आपको रागों के भी समय बताऊंगा, कई सारी रागें जो हमारी शास्त्रों में वर्णित हैं उनके समय बताऊंगा, और उन सबको किन किन थाटों में बांटा गया उसके लिए एक अलग वीडियो होगा, है ना। तो ये आपके लिए एक थाट और राग की एक सीरीज़ है जो आप समझ सकते हैं, 3-4 वीडियोस में मैं आपको समझाऊंगा, है ना। इसमें मैं अभी आपको बताऊंगा कि कौन सा थाट किस समय पर रियाज करना चाहिए। और जब आप, क्योंकि कईयों का सवाल होता है ना कि सवेरे रियाज करते हैं तो हम कर लिया, फिर क्या करें पूरे दिन भर। तो अपनी क्षमता अनुसार, अपने गले के क्षमता अनुसार, अपने संगीत के एक्सपीरियंस अनुसार आप धीरे धीरे सीख चुके हैं अगर चीज़ें, तो आप उस थाट को उस समय पर रियाज कर सकते हैं, ठीक है। तो हम सबसे पहले समझें कि समय जो है प्रहरों में बांटा गया है, या फिर उसको हम अपभ्रंश भाषा में कहें तो पहर कहते हैं हम, है ना। कि जैसे हम कहते हैं दो पहर यानी दूसरा प्रहर, है ना, तो वैसे ही प्रहर होते हैं और एक प्रहर 3 घंटे का होता है। और इसकी जो शुरुआत होती है वो हम मानते हैं सूर्योदय से, जब सूरज उगता है तब से अगर हम 3-3 घंटे काउंट करें तो जब तक सूरज ढलता है यानी शाम तक, तब तक आपके 4 प्रहर बन जाते हैं। 3 3 3 3 यानी 12 घंटे हो जाते हैं। फिर आपका शाम से जो है फिर से 3 घंटे का प्रहर शुरू होता है जहां से सूरज डूबा है, और अगला जब तक सूरज उगेगा तो वहां से 3 3 3 3 करके 4 प्रहर हो जाते हैं, वो रात के 4 प्रहर हैं। तो दिन के 4 और रात के 4। कहां से शुरुआत होती है इस पर आप थोड़े से मतभेद देखेंगे, क्योंकि हम देखते हैं सूर्योदय 6 बजे से माना गया है और कई जगह कई लोग उसको 7 बजे से भी काउंट करते हैं, है ना। तो मैं दोनों तरह से बता देता हूँ, 3-3 घंटे बांट लीजिए आप। सबसे पहले 7 से शुरू करें तो 7 से 10, फिर 10 से 1, 1 से 4 और 4 से 7। फिर शाम के यानी कि रात के कहूँ तो 7 से 10, 10 से 1, 1 से 4, 4 से 7। और यही अगर हम 6 बजे से गिने तो 6 से आप गिन लीजिए, 6 से 9 हो जाएगा, फिर 9 से 12 हो जाएगा, 12 से आपका 3 हो जाएगा और 3 से फिर से 6 हो जाएगा। और यही आपके चारों प्रहर रात के भी होते हैं। तो किसी भी अनुसार आप माने, जिसको आप मानते हैं ढंग से आप उसको फॉलो कर सकते हैं। अब थाट कौन कौन से किसके अंतर्गत आते हैं? सबसे पहले हम सवेरे के प्रथम प्रहर, दिन के प्रथम प्रहर से शुरू करते हैं, जिसमें हमारे 2 थाट आते हैं, जो है बिलावल और भैरवी, यानी शुद्ध स्वर वाला बिलावल और ऋगधनी कोमल वाली भैरवी। फिर हम द्वितीय प्रहर पे आते हैं, यानी अभी मैं 7 से 10 के हिसाब से बताऊंगा, 7 o'clock के हिसाब से मॉर्निंग में। तो 7 to 10 आपका आ गया बिलावल एंड भैरवी। फिर आपका आता है 10 to 1, जिसमें आपके 2 थाट आते हैं, जो है आसावरी और तोड़ी। आसावरी यानी कि ग ध नी कोमल वाले और तोड़ी यानी रे ग ध कोमल और मध्यम तीव्र वाले। फिर आता है आपका तीसरा प्रहर, वो है 1 से 4 का। मैं 7 के हिसाब से आपको बता रहा हूं, है ना। 6 के हिसाब से देखेंगे तो वो प्रहर आपका दूसरा बनता है, ठीक है, मतलब टाइम जो है चेंज हो जाएगा। अभी मैं 7 के हिसाब से बताऊं तो सबसे पहला देखा आपने बिलावल भैरवी, फिर आ गया आपका तोड़ी और आसावरी। फिर जो तीसरा प्रहर है 1 से 4 में, उसमें हमारा कोई थाट नहीं आता है, उसमें दूसरे अन्य राग हैं जो आपको नेक्स्ट वीडियोस में मैं बताऊंगा कि कौन से राग कौन से थाट में आते हैं। फिर आखिरी प्रहर जो आता है 4 से 7 का, उसमें हमारे 2 थाट आते हैं, जो है मारवा और पूर्वी। मारवा यानी ऋषभ कोमल और मध्यम तीव्र वाला, और पूर्वी यानी कि ऋषभ कोमल, धैवत कोमल और मध्यम तीव्र वाला, ठीक है। फिर आते हैं हम शाम के पहले प्रहर पर, जो कि आ जाता है हमारा 7 से 10 का। पहला प्रहर है रात का, जिसमें आता है आपका कल्याण थाट, जो है तीव्र मध्यम का। फिर आता है हमारा रात्रि का द्वितीय प्रहर, यानी रात का दूसरा प्रहर, जो है हमारा 10 से 1 का, जिसमें 2 थाट आते हैं, जो है काफी और खमाज। काफी यानी गनी कोमल और खमाज यानी निषाद कोमल। फिर आते हैं रात के तीसरे प्रहर पर, जो कि आता है फिर से वही 1 से 4 का, जिसमें कोई थाट नहीं आता है। और आखिरी प्रहर जो हमारा 4 से 7 का है, जो कि ब्रह्म मुहूर्त सवेरे का है, उसमें तो आप सभी जानते हैं थाट भैरव आता है, रेधा कोमल वाला, ठीक है। तो ऐसे करके हमने 8 प्रहरों में इन 10 थाटों को बांट दिया है, जिसमें से कि दिन के तीसरे प्रहर में और रात के तीसरे प्रहर में कोई थाट नहीं है, ठीक है, उसमें कोई रागे हैं।
अब आप एक सवाल आपके मन में आता होगा कि क्या जो थाट है उस थाट के सारे राग उसी समय में आते हैं? तो इसका जवाब जो है वो आपको अगले वीडियो में मिलेगा, क्योंकि काफ़ी आपको मतभेद भी हैं, काफ़ी चीज़ें सिमिलैरिटीज़ भी हैं, तो वो सब आपको नेक्स्ट वीडियोस में मैं अच्छे से समझाऊंगा कि कौन से थाट में कौन सा राग आता है और उसका समय कौन सा है। ठीक है, तो तब तक के लिए अपना रियाज जो है अलंकारों का इन थाटों में कीजिए उसी समय अनुसार, फिर देखिए गले में और दिमाग में संगीत की क्या बात खेलेगी। ठीक है, तो देखते रहें ऐसे ही Sangeet Pravah World के videos and like comment share करें, सब्सक्राइब करें चैनल को एंड बस शेयर करें इस वीडियो को। धन्यवाद।